परिजय पुत्र तुम क्या कर रहे हो? पिताजी हमारे अध्यापक ने मुझे खादे उत्पादन समवर्धन कारेनिती पर कारे दिया है लेकिन मैं इसे समझने में असमर्थ हूँ क्या आप मेरी साहता करेंगे? अवश बेटे हमने खादे उत्पादन की वरिध्य में बहुत सी तक्नीकियों का प्रियोग किया है अच्छा? पर कौन सी विधियां पिताजी? हम उन प्रजातियों का प्रियोग करते हैं जिनकी उत्पादन शमता उच्चे होती है क्या तुम विष्टार से जानना चाहोगे? हाँ पिताजी इस अध्याय में आप सीखेंगे कि मानव जाती के लिए भूजन के उत्पादन में प्रिधी किस प्रकार की जा सकती है उत्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे पशुपालन की व्याख्या करना पाधप्रजनन एवं इसके प्रकारों का वर्लन करना एकल कोशिकी ये प्रोटीन को जानना उतक संवर्धन की व्याख्या करना पशुपालन पशुपालन, गाए, मवेशी, बक्री आदी जैसे घरेलू पशुओं की देखभाल करने का विज्यान है, जिनका उप्योग, मुख्यता, भोजन या उत्पात के सुरोतों के रूप में किया जाता है. फार्म एवं फार्म पशुओं का प्रबंधन डेरी फार्म प्रबंधन डेरी उद्योग एक पशुप्रबंधन है, जिसमें मनिश्य के उपभोग के लिए दूद और उससे बनने वाले पदार्थों का उत्पातन किया जाता है. दूद का उत्पातन मुख्य रूप से पशुओं की नसल की गुणवत्ता पर निर्भर करता है. उत्पातन क्षमता का लाप लेने के लिए निर्न लिकित बातें अवशक हैं. पशुओं के लिए उप्युक्त आवास की वैवस्था होनी चाहिए. चारे की मात्रा वा गुणवत्ता को ध्यान में रखते हुए पशुओं को भोजन वैज्ञानिक धंग से दिया जाना चाहिए. पशुओं को प्रचुर मात्रा में पीने का पानी उपलब्द होना चाहिए. पशुओं की देखभाल इस तरह हो कि वे रोगमुक्त रहें. पशुओं एवं उनके पालकों दोनों की गहन स्वच्चता और साफ सफाई बहुत आवशक है. कुकुट पॉल्ट्री फार्म प्रबंधन कुकुटादी से तातपर्रे उन पालतू पक्षियों से है, जिनका उप्योग भोजन अत्वा उनके अंडों के लिए किया जाता है. कुकुटादी में खास दौर पर मुर्गा मुर्गी एवं बत्तफ और कभी कभी तर्की तथा कलहंस आते हैं. कुकुट पालन प्रबंधन के मुख्य खटक इस प्रकार हैं. रोग मुक्त एवं उप्युक्त नसलों का चयन. पक्षियों के लिए समूचित दाने एवं पानी की वैवस्था. फार्म के लिए उचित एवं सुरक्षित वातावरन. पक्षियों की साफ सफाई और देखभाल. पशु प्रजनन पशु प्रजनन क्रिशी की वहशाका है, जिसका संबंध मवेशी, सुर, भेड और घोडे जैसे घरेलू पशुओं की देखभाल से होता है. प्रजनन दो प्रकार के होते हैं. अन्ताह प्रजनन. इसका अर्थ समान नसल के भीतर सघनता से संब दो देनें की उच्च शमुतावाली मादा और उच्च कोटी के बचुरों और सांडों की प्राप्तिहेतू, समान नसलों की उत्तम कोटी की गायों और सांडों के चोडों का संयोग कराया जाता है. अताह प्रजनन और चयन की इस्विधी से उत्पन घरेलू पशों की बहुमूले नसलें इस प्रकार हैं. स्पेन में विक्सित मेरिनो भेड जो उच्च कोटी की उन के लिए जानी जाती है. घोडों की आधोनिक प्रजातियां तीन अर्बी घोडों की वंचच हैं. अताह प्रजनन से सम्युक मच्चता उत्पन होती है. इसके कारण हानी कारक आप्रबल जीनों की उत्पत्ती की संभावना बढ़ जाती है. आप्रबल जीन केवल सम्युक मच्च अवस्था में प्रकट हो सकते हैं. इसलिए सम्युक मच्चता से हानी कारक आप्रबल एलिलों यानि युक्म विकल्पी जीन का एक रूप उसकी उत्पत्ती में वृद्धी होती है. जिससे हानी कारक फैनो टाइप उत्पन होते हैं. इसे अंता प्रजनन अफसादन कहा जाता है। बाही प्रजनन इसका तात्पर्रे समान या अलग-अलग नसलों या यहां तक की अलग-अलग प्रजातियों के भी असबबंध पशियों के संयोग से होने वाले प्रजनन से है। इसके निम्न प्रकार होते हैं। बाही संकरन एकी ही नसल के भीतर पशों के समागन की यहक्रिया बाही संकरन कहलाती है, किन्तु उनकी नसलों में चार से छे पेडियों तक उनकी पूर्वजों का कोई संबंध नहीं होता। इस संकरण में उत्पन बच्चे को बाही संकर कहा जाता है। एकल बाही संकरण से अंता प्रजनन अफसादन से बचाओं में साहिता मिलती है। प्रजनन की ये विधी उन पशुओं के लिए सर्वोत क्रिष्ट है, जिनकी उत्पादक्ता और विकास की क्षमता औसस से कम होती है। संकरण इस विधी में एक यही प्रजाती की एक नसल के श्रेष्ट नरका, दूसरी नसल की श्रेष्ट मादा से संयोग कराया जाता है। इससे उत्पन होने वाले बच्चे में दो विभिन नसलों के वांचित गुड़ों के संयोजन में साहिता मिलती है। इस तरह उत् संकर पश्वों का उप्योग सीधे वैवसाय हेतु उत्पादन अथ्वा नई और दीरकिजीवी नसलों के विकास के लिए किया जा सकता है। बीका नेरी भेडों तथा मेरीनों मेडों के समागम से विक्सित एक नई नसल हिसर डेल संकरण का एक उधारण है। अंतरा जाति संकरण यह विजाती प्रजनन की एक विदी है जिसमें तो अलग अलग प्रजातियों के नर और मादा का समागम कराया जाता है ताकि इससे उत्पन बच्चे में दोनों की विशेष्टाएं आ सकें। उधारणार्थ नर गधे तथा मादा घोडी के मिलन से खचर की उत्पत अन्ता विशिष्ट संकरण का एक उधारण है। यह वो प्रक्रिया है जिसमें प्रजनक एक उत्तम नर से लिए गए शुक्राणों को सुई के माध्यम से किसी चैनित माधा के जननक्षित्र में छोड़ता है। इस प्रक्रिया के लाप शुक्राणों का उप्योग तत्काल किया जा सकता है। अथ्वाइस का संचेकर फ्रीच में रखा जा सकता है। और बात में जब माधा जननकी आवस्था में हो तब इसका उप्योग किया जा सकता है। जमी आवस्था में शुक्राणों को दूर उस इस्थान पर ले जाया सकता है जहां उत्तम चैनित माधाएं किसी श्रेष्ट नर्के शुक्राणूं का प्रयोग कई माधाओं पर किया जा सकता है। इस प्रक्रिया का एक महत्र दोश ये है कि इसमें सभलता की दर बहुत कम है। यानि MOED ये मवेशी में सुधार की एक विधी है। इस विधी के विभिन चरण इस प्रकार है। शरीर में स्थित रस्रावी कूप की परिपक्वता और उत्तम अंडोस सर्ग यानि एक चक्र में 6-8 अंडाणूं के उत्पादन के लिए प्रावृत्त करने हे दू एक गाय को रस्रावी कूप को उत्तेजित करने वाले हार्मोन जैसा हार्मोन दिया जाता है। गाय का उत्तम सांड से समागम कराया जाता है, अथवा उसमें कृत्रिम वीरिस से चन कराया जाता है। इस विधी में 8-32 कोशिकी ये अवस्थाओं में निशेचित डिंब प्राप्त होते हैं, जिन्हें सरुगेट मादा में प्रेशित कर दिया जाता है। इस तकनीकी का प्रेयोग बवीशी, खरगोशों, घोडियों इत्यादी पर किया जा जा जुका है। कम समय में बचले बच्चियों की संख्या में विधी हेतू, इस तकनीकी से उच्च दुख्द उत्पादंक्षमता वाली नसल की मादाओं तथा उच्च गुणवत्ता के मास वाले बच्चे उत्पन करने वाले सांडों का प्रजनन सफलता पूर्वक कराया जा जुका है। मधु मख्यों की देखरेक मुख्यता शहद और मौम के उत्पादन के लिए की जाती है। शहद का उप्योग इन रूपों में किया जाता है। उच्च पौश्टि का हार तथा आयुर्वेद में आउशिधी के रूप में सौंदरे प्रसाधन एवं पौनिश उध्योगों में मधु मौम का उप्योग किया जाता है। मधु मख्यों की एक मुख्य प्रजाती एपीज इंडिका है, मधु मख्यी पालन में ध्यान देने योग्य मुख्य बादें, मधु मख्यों के सभाव आदतों का ज्यान, मधु मख्यों के छत्तों को रखने के लिए उप्युक्तिस्थान का चयन, मधु मख्यों के जुंडों को पकड़ कर छत्ते में रखना, विभिन मौसमों में छत्तों का प्रबंधन, शहदेवं मौम का रख रखाओ और संग्रहे मात्सिकी मात्सिकी एक उद्योग है, जिसका संबंध मचलियों, मोलस्कों और क्रस्टे सियनों आदी या उनके उत्पादों को पकरने, उन्हें पालने, उनके प्रासंसकरण तथा बिक्री से है ये एक महत्पूर उत्योग है, क्यूंकि अधिकतर लोग अपने भूजन के लिए मचलियों पर निर्भर रहते हैं तट्येक शित्रों में मचली पालन असंग के मच्छवारों को आए और रोजगार पदान करता है मचली के कई उत्पादों जैसे उसके यक्रित का तेल, उसका औशदिये महत्व है कतला, रोहू, कॉमन क्रॉप इत्यादी, मीठे जल में पाई जाने वाली कुछ मचलियां हैं हिल्सा, साडीन, इत्यादी, समुद्र में पाई जाने वाली कुछ सामान निमचलियां हैं। पादप्रजनन पादप्रजनन विज्ञान की वो शाका है, जिसका संबंध पेड़ पौधों को मानव जाती के अनुकूल बनाने हितू, उनके परिवर्तनशील जेनो टाइपों से होता है। पादप्रजनन के उद्देश, उच्छ फसल, गुण्वत्ता पूर्ड विशिष्टाओं में सुधार, रोगों से बचाओ, कीट अथ्वा नाशक चीव से बचाओ, उपजिक्षित्र का विस्तार। फसल की एक नई आनुवंशिक नसल के प्रजरन के मुख्यचरन इस प्रकार है। परिवतन शीलता का संग्रे हैं। जनन द्रव्वे किसी आबादी या प्रजाती में विद्दिमान सभी जीनों और अलिलों का पुंज होता है। जनकों का मूलियांकन तथा चयन। जनक वे पादब होते हैं जिनका चयन नया पादब उत्पन्न करने हैं तू संकरण में लगानी के लिए किया जाता है। क्यूंकि इन पादबों के विशिष्ट गुणों को प्रजनक किसी पौधे में संयुक्त रूप से समाहित करना जाता है। चयनित जनकों के बीच संकरण पर संकरण जननिक इस्तर पर एक दूसरे से भिन्न दो पौधों के संकरण की प्रक्रिया है। जिससे एक तीसरे पौधे की उत्पत्ती होती है। और जिसके विशेष्टाएं भिन्न बहुदा बांचित होती है। एक यही प्रजादी के पौधों का संकरण आसानी से हो जाता है। और इससे उर्वर पौधों की उत्पत्ती होती है। दो भिन्य जातियों के पौधों का संकरण कठिन होता है और इससे प्राप्त पौधे आम तोर पर बांज होते हैं। उत्तम पुनर योगजुं का चयन और परीक्षन। इस चरण में संकरण से उत्पन उन पौधों का चयन किया जादा है जिनमें वांचित गुण हो। प्रज कंशणों यानि क्रिशिज उपचाती का परीक्षन, निर्मुक्त होना तथा व्यापारी करण। इस चरण में वांचित गुणों की संदर्भ में चैनित पौधों को शोदिक्षित्र में उगा कर उनका मोलियांकन और आदर्श वातवरन में उनके प्रदशन का अवलोकन कि रोग प्रतिरोधकता के लिए पाधप्रजनन जनक पाधपूं की प्रतिरोधक और रोग संबेदी किस्मों का संकरण और फिर संकरण से प्राप्त पौधों से रोग प्रतिरोधी क्षमता एवं फसल की गुणवत्ता पून विशेष्टाओं के लिए पौधों का सावधानी पूर्वक्चायन कर किसी पौधे में ये असके एक रोग यानि ग्रीन एयर को रोकने की उचिक्षमता होती है। रोग प्रतिरोधकता हे तू पादप्रजनन की विधियां। उधपरिवर्तन तब होता है जब किसी जीन में उसके अनुवन्शिक संदेश यानि जनेटिक मैसेच को बदलने के लिए परिवर्तन किया होते। एक उधपरिवर्तक यानि म्यूटजेन तत्व का वाहक है जो एक जीन की भौतिक सनचन में इस तरह से स्थाई परिवर्तन ला सकता है जिससे आनुवन्शिक संप्रेशन परिवर्तित हो जाए। विभिन किस्मों के विकास है तू उधपरिवर्तकों यानि म्यूट जैन का उप्योग जिससे खेदी की उपज में व्रिद्धी हो सकती है ये प्रिक्रिया उधपरिवर्तन प्रजनन कहलाती है। कीटों का आक्रमन खेदी की एक गंभीर समस्या है जिससे फसल की हानी होती है और उतपात की गुणवत्ता में कमी आती है। परितंत्री तथा परिया वर्णिये द्रिश्टी कोणों से लापतायक है। उधारन कीट प्रतिरोधी बीटी मक्का खादे समगरी की उन्नत गुणवत्ता के लिए पादप्रजनन अनिवारे सुख्ष्मु पोशक तत्वों से वंजित आहार लेने से बीमारी जीवन अवधी में कमी हो सकती है। ऐसे में जैव प्रबली करण यानि बायो फटिफिकेशन विधी फसलों में इन पोशक तत्वों के उज्चतर इस्तरों के विकास की विभिन विधियों में से एक है। जैयो प्रबली करण बायो फर्टिफिकेशन फसलों के प्रजनन की एकविदी है, जिससे पोशक अव्यवों में उरित्धी होती है। जिससे प्रजनन की एकविदी होती है। जिसका उप्योग पशुधन के चारे में किया जा सकता है। येस्ट एससीपी का एक्सरोत है। येस्ट के लाप आकार बैक्टरिया से बड़ा होने के कारण फसल के लिए आसान। मेलिक एसिट का उच्चे स्तर। लाइजीन का उच्चे स्तर। पीएच के अमलिये मान पर भी फसल संभाव। उतक संवर्धन पूर्टा नियंत्रित और स्वास्तिकर स्थितियों में किसी परक नली में कर्तोत कियों यानि विल्गित उतक से किसी पादप के प्रवधन को उतक संवर्धन कहा जाता है। विल्गित उतक से नया पादप उत्पन करने की शमता एक कोशिका की अलग होने और एक नए उतक या अंग उत्पन करने की शमता टोटी पोटेंजी कहलाती है। उतक संवर्धन से पादप उत्पन करने की विधी को सूक्ष्म प्रवर्थन कहा जाता है। सूक्ष्म प्रवर्थन से उत्पादकों को उन पाधों की उत्पादन में विधी करने में सहता मिलती है, जिनका प्रवर्थन अत्यंत धीमिकती से होता है। सूक्ष्म प्रवर्थन से विक्सित पौधे अनुवन शिक्ता के स्थर पर मूल पादप के समान होंगे, जिससे उनकी उत्पत्ती हुई है। इसलिए इन्हें काई क्रित दंक यानि सुमा क्लोन के रूप में जहना जाता है। अनुखूल सित्यों में एक उप्युक्त पोशक माध्यम पर दो अलग-अलग किस्मों से ली गई काई कोशिकाओं के जीव द्रविकों के संयोजन की प्रक्रिया को काई क संकरन कहा जाता है। क्या आप जानते हैं? विशाल बीच कमपनी सिजेंटा ने इस वर्ष कोलोराडो से ओहयो और केंटुकी से मिने सोटा तक की समस्द कौरन बेल्ट में 800 भूखंडों पर अपनी एगरी शोर आठी जियन पधती शुरू की है, जहां किसान अन उगाते हैं। सिंजेंटा जीन ब्लू प्रिंटिंग कारिक्रम में गंभीर सूखे की स्थिती में कई संकर प्रजातियां विक्सित की गई हैं। सारांश से खाद्य समगरी या उत्पात के स्रोत के रूप में किया जाता है। मानाव भोग हेतु दूद एवं दुग्द उत्पादों के लिए पशुओं का प्रबंधन देरी उद्योग कहलाता है। पोल्टी से तातपर्रे उन पालतू पक्षियों के संबर्ग से है जिनका उप्योग भोजन अथ्वा उनके अंडों के लिए किया जाता है। पशु प्रजनन क्रिशी की वो शाका है जिसका संबंध घरेलू पशुओं जैसे मवेशी, सुर, भेड़ और घोड़े आदी की देखभाल और प्रजनन से है। प्रजनन दो प्रकार के होते हैं। प्रजनन की उस विधी से है जिसमें एक ही नसल के या विभिन नसलों या फे प्रजातियों के असंबध पश्यों का संयोग कराया जाता है। मदुमक्की पालन मुख्यटा शहद एवं मुम के उत्पादन के लिए किया जाता है। मास्तिकी एक प्रकार का उद्योग है जिसका संबंध मचली, सीपियों यानि मोलस्क, कवच युक्त जीवों यानि क्रस्टीशियन आदि को पकड़ने उनका प्रासंसकरण तथा उनकी बिक्री से होता है। पादप्रजनन विक्यान की वो शाका है जिसका संबंध पेड़ पौधों को मानव जाती के अनुकूल बनाने हे तू उनके परिवर्तन शील जेनो टाइपों से होता है। उत्परिवर्तन तब होता है जब किसी जीन में उसके अनुवन्शिक संदेश यानि जनेटिक मैसेज को बदलने के लिए परिवर्तन किया जाता है। जिससे नईकून उत्पन होते हैं जो पूर्वचों में नहीं होते। जयोप्रबली करण यानि बायो फर्टिफिकेशन फसलों के प्राजनन की एकविधी है जिससे पोशक अव्यवों में पृत्ती होती है। शहवाल, यीस्ट, कवक या बैक्टीरिया से प्राप्त होने वाले प्रोटीन को एकल कोशिका प्रोटीन यानि SCP कहते हैं। विलगित उतक यानि कर्तोतकी से नया पादब उत्पन करने की शमता किसी कोशिका की अलग होने और एक नय उतक या अंग उत्पन करने की शमता कहलाती है। क्याता है।